Hey guys, welcome back to the channel. और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे एक फ्लॉलेस बेस पा सकते हैं, बिल्कुल एक हाई एंड बेस पा सकते हैं आपके सिंपल Foundation से, सो दैट ये बिल्कुल भी फ्लेकी ना रहे और आपकी स्किन बिल्कुल ग्लो रहे और नेचुरल लगे। सो, इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है कोकोनट ऑयल। जैसे कि ठंडियों का मौसम है, कोकोनट ऑयल मेरा जम गया था, सो मैंने इसको थोड़ा सा हीट कर लिया है। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे कोकोनट ऑयल और इसके बाद मैंने यहाँ पे यूज़ किया है Foundation. Foundation के लिए मेरे पास Fit Me foundation है, सो मैंने यही Foundation यूज़ किया है। इसको आप अच्छे से मिक्स करेंगे कोकोनट ऑयल को Foundation के साथ, सो दैट जब तक ये बहुत अच्छे से मिक्स ना हो जाए, you have to mix it very well. And दोस्तों, ये साथ में हम इसको इसलिए मिक्स कर रहे हैं ताकि हमारे फेस पे बिल्कुल ही अच्छे से मर्ज हो जाए और आपके फेस पे बिल्कुल भी कोई भी फ्लेकीनेस या फिर कोई भी ड्राइनेस ना दिखे। सो, इसको आपको पूरे अपने फेस पे डॉट डॉट करके इसको आपको अप्लाई कर लेना है एंड आप इसको सिंपली हैंड से अप्लाई कर सकते हैं। एंड दोस्तों, अगर आप इस तरीके से एक बार अपना यूज़ करेंगे Foundation, सो आप इसको सेम इसी प्रोसेस से करेंगे, because इससे आपकी जो स्किन पे एक बहुत ही अच्छा सा ग्लो रहता है, एक बहुत ही अच्छी सी शाइन रहती है। और साथ ही साथ में जिन लोगों को Foundation लगाने के बाद फेस थोड़ा ड्राई हो जाता है, फ्लेकी हो जाता है या फिर फेस लगता है जैसे कि हमने ऊपर से एक कोई लेयर लगा ली है, वो बिल्कुल भी इस टेक्निक से नहीं पता लगने वाली है। सो, मैंने अपने अंड मैंने अपने आईज़ के ऊपर भी इसको लगा लिया है, because मैं इसको आई क्रीम की तरह भी यूज़ करूँगी। आप इसको पूरे फेस पे आप इसे अच्छे से लगा लेंगे इस इसी तरह। उसके बाद हम लेंगे एक डैम्प स्पॉन्ज। ये एक स्पॉन्ज है जिसको मैंने पानी में गीला कर लिया और, और उसका पानी पूरा अच्छे से निचोड़ दिया है। फिर उसके बाद सिंपली हम उसको अपने फेस पे जिस तरीके से मैं प्रेस कर रही हूँ, आपको इसी तरीके से प्रेस करना है। हम इस स्पॉन्ज का यूज़ इसलिए करते हैं तो कि जितना भी सो that जितना भी एक्स्ट्रा Foundation हो वो स्पॉन्ज के अंदर चला जाए और आपके फेस पे जितनी रिक्वायरमेंट होगी Foundation की, आपका फेस ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा और इससे आपका जो बेस है बहुत ही फ्लॉलेस लगेगा और बहुत ही बहुत ही ब्लेंडेबल लगेगा। एंड गाइस, ब्लेंड करने का ही सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है जब आप Foundation लगाते हैं। तो अगर आपने अभी तक स्पॉन्ज की हेल्प से Foundation को कभी भी ब्लेंड नहीं किया है, सो आप एक बार इस मेथड को ज़रूर ट्राई करें। और ये ब्लेंड और ये जो ब्लेंडर है बहुत ही चीप रेट में मार्केट से या फिर ऑनलाइन आप इसे ईजिली परचेस कर सकते हैं। वैसे मैं आपका इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो गाइज़, आप देख सकते हैं ये कितनी अच्छी तरीके से देखिए ब्लेंड हो गया है। जित मेरे फेस पे बिल्कुल भी एक्स्ट्रा या बिल्कुल भी कोई चीज़ एक्स्ट्रा नहीं लग रही है। देखिए बिल्कुल शाइन आप देख सकते हैं फेस पे कितनी अच्छी शाइन है। एंड गाइज ये देखिए अभी भी जैसे कि हमारा जो है मैंने पूरा इसको आपको अच्छे से डैब डैब करके, यानी इसको अपने फेस पे आपको प्रेस करना है। ये है ब्यूटी ब्लेंडर को यूज़ करने का प्रोसेस। इसको मैं देखिए मैंने बिल्कुल अच्छे से अपने पूरे फेस पे ब्लेंड कर लिया है। एंड आप देख सकते हैं कोई भी फाइन लाइंस कुछ भी चीज़ें नहीं हैं, बिल्कुल मेरे फेस पे लग रहा है आपको ऐसा कोई भी चीज़ें नहीं लग रही कि मैंने Foundation लगाया है। बिल्कुल शाइनियर और बहुत ही प्रिटी इसका यहाँ पे ब्लेंड हो चुका है।
जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मेरी आईज थोड़ी सी ब्लैक लग रही है, सो यहाँ पे मैं conceler लगाऊंगी। conceler लगाने के लिए मैं यहाँ पे एन वाई बे का conceler यूज़ कर रही हूँ और इसकी भी ब्लेंडेबिलिटी गाइस बहुत अच्छी है। conceler lagane ka tarika सिंपल है, आपको conceler के साथ ब्रश मिलता है जिसको आपको सिंपली अपने जहाँ पे आप पार्ट कंसील करना चाहते हैं हम उस जगह conceler लगाते हैं जहाँ पे हमें लगता है कि हमारा थोड़ा सा डार्क है। जैसे हमारे आईज़ के पास थोड़े से डार्क सर्कल्स होते हैं, सो हम वहाँ पे लगाते हैं। साथ ही साथ में आप अपने लिप्स के दोनों साइड भी लगा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे थोड़ी थोड़े हमारे ब्लैक होते हैं। सो ये वो वो जहाँ जहाँ जगह आप चाहते हैं कि थोड़ी ब्लैकनेस हटाने का, वहाँ वहाँ पे आप conceler यूज़ कर सकते हैं। और आप इसको Highlighter की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे नाक का जो पोर्शन वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं। सेम इसको ब्लेंड करने के लिए सेम मैं ब्यूटी ब्लेंडर लूँगी, जिस ब्यूटी ब्लेंडर से Foundation को ब्लेंड किया, और सेम प्रोसेस ब्यूटी ब्लेंडर लूँगी और उसको प्रेस करूँगी। और गाइज ब्यूटी ब्लेंडर को यूज़ करना बहुत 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 ईजी है और इससे आपका मेकअप का फिनिश बहुत ही अच्छा आता है। आपके फेस पे बिल्कुल भी कोई भी चीज़ें केकी केकी नहीं लगती हैं। सो मेकअप को कंप्लीट करने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है लास्ट में Foundation के Foundation के बाद हम यूज़ करते हैं हमेशा Loose powder या फिर कोई भी फेस पाउडर। सो यहाँ पे मैंने मेबलिन का फेस पाउडर यूज़ किया है। मैं मेबलिन के फेस पाउडर को आप जो फेस पाउडर का ब्रश होता है उससे भी यूज़ कर सकते हैं और ब्यूटी ब्लेंडर से भी यूज़ कर सकते हैं। इसको सिंपली डैब मोशन में आपको अपने पूरे फेस पे अप्लाई करना है, सो that आपके फेस पे जो हल्की हल्की सी कोई भी रिंकल्स रह गई हो या कोई भी लाइंस रह गई हो, सो ये अच्छे से पूरा पैक हो जाए और उसके ऊपर कोई भी आपकी लेयर ना लगे। एंड गाइस Foundation के बाद Loose powder या फिर फेस पैक लगाना बहुत ज़रूरी है। इन द केस अगर आपकी बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है, जैसे कि ठंडियों का आप मेकअप कर रहे हैं, तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, कोई बहुत ज़रूरी नहीं है। सो गाइज़ ये हो गया हमारा मेकअप कंप्लीट। आप देख सकते हैं मेरा मेकअप कितना फ्लॉलेस लग रहा है और बेस कितना प्यारा ब्लेंड हुआ है। सो, आप देख सकते हैं मेरे फेस पे कहीं भी कोई भी लाइंस नहीं है, कितना ग्लोई ग्लोई और डुई डुई मेकअप सा है। एंड इसको ब्लेंड करना ये बिल्कुल भी पैची नहीं होगा, आप इसे कितनी भी देर लॉन्ग लास्टिंग रहेगा, बिल्कुल भी गिरेगा नहीं। सो, मैंने अपने लुक को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे मैंने आईलाइनर लगाया है। आईलाइनर के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का eyeliner. And guys Blue Heaven का जो आईलाइनर है ये बहुत ही अच्छा है और साथ ही साथ में आपको बहुत अच्छे रेट पे मिल जाएगा। और साथ ही साथ में इसका जो पीछे के पकड़ने के लिए हमारा जो इसका बॉटल का कैप दिया हुआ है ये बहुत ही अच्छा है आपको आईलाइनर लगाने के लिए। अगर आप आईलाइनर नहीं लगा पाते हैं तो आप बहुत ही ईजिली तरीके से अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप इसे ईजिली लगाना सीख सकते हैं। सो गाइज़ ये हो गया हमारा makeup complete.
I hope guys आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। इन द केस आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे जाके सब्सक्राइब बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। So guys till then bye bye, take care, healthy खाते खाते रहिए, हेल्दी रहिए, अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।